आप रोज कैसे मरते हैं? ये आपके लिए थोड़ा सा अजीब होगा, लेकिन मेरे लिए ये कुछ ऐसा होता है। मैं बस, मैं सच में ऐसा करती हूँ और मैं अपने जीवन को समर्पित करती हूँ। मैं सच में दीन हो जाती हूँ और मैं उसकी उपस्थिति में अपने आप को उंडेल देती हूँ और मैं देखती हूँ कि ऐसी कई चीज़ें हैं जो मैं नहीं कर सकती, लेकिन परमेश्वर कर सकते हैं। मैं कहती हूँ, परमेश्वर, आपका प्रेम मेरे द्वारा प्रकाशित हो और मैं आपके वस्त्र और आपकी सुंदरता में पूरी ढक जाऊँ और इसलिए मैं मरती हूँ और वो जीवित रहता है। ये एक महिमामय बात है और ये रोज का एक संघर्ष है, एक युद्ध है, एक आनंद है। थोड़ा अजीब है तीनों बातों को एक ही संदर्भ में सुनना, लेकिन ये एक संघर्ष है, युद्ध है और आनंद है। जितना आप उससे दूर रहेंगे उतना ही आप उसके नियंत्रण से बाहर होंगे। और बोलते समय भी मैं ऐसे तैयारी करती हूँ और चिल्लाती हूँ, मदद कीजिए। मैं उसकी मदद के लिए उसे पुकारती हूँ और सुनती हूँ और अपने आप को स्थान पर ले आती हूँ जहाँ पर पवित्र आत्मा से सीधा संपर्क बना सकूँ। और जैसे ही मैं पवित्र आत्मा से सुनती हूँ, तब वो मेरे मन में ऐसी बातों को डालता है जो मैं कभी सोच नहीं सकती। ये उस प्रश्न का दूसरा भाग है कि कैसे हम पवित्र आत्मा को पूरी तरह से अपने ऊपर नियंत्रण करने देते हैं। हम इस स्थान पर आ जाते हैं समर्पित प्रेम के, जहाँ हम इतना इतना पूरी तरह से खुल जाते हैं उसकी आवाज़ के लिए कि हम सुनने लगते हैं उससे कुछ इस तरह कि किसी सामान्य व्यक्ति के लिए वो बेमतलब हो, क्योंकि वो तो पूरे संसार में चल रहा है और वो सुन नहीं सकता जैसा कि हम सुन पाते हैं अपने कानों से, क्योंकि हम अपनी आत्मा में सुनते हैं। और फिर पवित्र आत्मा हमारे दिल तक पहुँचता है और फिर वो आपके मन में अपने विचारों को डालता है, जिसे आत्मिक बुद्धिमानी कहते हैं। और मैं बहुत ही उत्साहित रहती हूँ आत्मिक बुद्धिमानी के विषय में, मसीह के समान मन का होना, उसे सुनना ध्यान से। और जब आप खड़े होते हैं तो आप सुन पाते हैं कि वो क्या कह रहा है और आप वो करते हैं जो वो कर रहा है। और जितना आप उसकी आज्ञा मानेंगे उतना ही अधिक आप जान पाएँगे कि वो आगे और क्या करने वाला है। अगर आप आज्ञाकारी बने रहेंगे छोटी सी चीज में तो वो आपको और देगा। तो इसलिए ये आज्ञाकारिता, प्रेम, दीनता, धीरज और इन सब बातों के विषय में है, सब के विषय में।